पाली जिले के गुड़ा थाना क्षेत्र के डेडा गांव में पंचों वाली प्यों के पास बुधवार को पाली से साणोद जा रही एक निजी बस दोपहर में पिकअप को बचाने के चक्कर में पलट गई। हादसे में एक वृद्ध की मौके पर ही मौत हुई, जबकि सोलह लोग घायल हो गए। घायलों को एंबुलेंस और निजी वाहनों की सहायता से बांगड़ अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर पहुंचाया गया, जहां चिकित्सकों ने चिकित्सकों ने उनका उपचार किया गया। इधर पुलिस ने वृद्ध का शव बांगड़ अस्पताल के मोर्चरी में रखवाया गया। इस दौरान अस्पताल परिसर में बड़ी संख्या में लोगों और घायलों के परिजनों की भीड़ जमा हो गई। इससे अफरा तफरी का माहौल रहा। घटना की जानकारी मिलने के बाद पाली जिला कलेक्टर नमित मेहता, विधायक ज्ञानचंद पारख सहित अन्य अधिकारी एवं जनप्रतिनिधि घायलों का हालचाल जानने अस्पताल पहुंचे। दरअसल बुधवार सुबह पाली शहर से एक निजी बस सवारियों को भरकर साणोद के लिए रवाना हुई थी। डेंडा कुरना के बीच सामने से तेज गति से आ रही पिकअप को बचाने के चक्कर में बस का संतुलन बिगड़ गया। बस असंतुलित होकर पलट गई। बस में करीब 25 से 27 यात्री थे। हादसे में बस में गुड़ा सवार गुड़ा एनला के साली गांव निवासी गुलाब नाथ जोगी साठ साल के सिर में गंभीर चोट लगने से मौके पर ही मौत हो गई, जबकि 16 यात्री घायल हो गए। हादसे के दौरान बस में सिख पुकार मच गई। घटना के बाद एंबुलेंस के ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया। हादसे की जानकारी के बाद जिला कलेक्टर मेहता, विधायक ज्ञान सिंह पारख, पार्षद राकेश भाटी, पार्षद भंवरलाल, समाज सेवी भंवर चौधरी, कई जनप्रतिनिधि भी मौके पर पहुंच गए। पाली जिले के पादला गांव के गुड़ा एनला निवासी नरसाराम अस्सी साल पुत्र नारायणलाल भाट, साणोद निवासी जोराराम पुत्र साठ साल पुत्र दुलाराम मेघवाल, डेंडा निवासी बाबूलाल पुत्र गुलाबराम बंजारा, सांगवा गांव निवासी आसी बानो अब्दुल खान मोइला, पाली के तिलक नगर निवासी भगवत कंवर पत्नी अशोक सिंह राजपूत, गिरादरा की धानी डेंडा निवासी देवी पत्नी जोगाराम सरगरा, साणोद निवासी भूपेंद्र सिंह पुत्र भंवर सिंह राजपूत, डेंडा निवासी नरेश कुमार पुत्र दुर्गाराम कामड़, साणोद निवासी फरियाना बानो पत्नी इंसाफ खान सिपाही, साणोद निवासी इद्रिस पुत्र अरशद खान, साणोद निवासी सरिता कंवर, लाल सिंह राजपूत, बाला गांव निवासी सुमित्रा जहांगीर पत्नी पन्नालाल जहांगीर, साली गांव निवासी दुर्गेश पुत्र मगलाराम मेघवाल, साणोद निवासी दुर्गेश कंवर पुत्री गणपत सिंह राजपूत, सुंदरलाल गांव निवासी शंभू सिंह मोर सिंह राजपूत, कमला पत्नी वजाराम जोगी घायल हो गए। घायलों की अस्पताल में परिजनों एवं रिश्तेदारों की भीड़ जमा हो गई तथा पूरे पाली जिले में हाहाकार मच गया। रानी से बी एल भाटी की रिपोर्ट।